आपके सवाल क्या है? सीठने को बड़े पदों पर हम लोग रह चुके हैं और हमारी पॉलिटिक्स के बारे में सब लोग जानते हैं कोई मेरा गोर विरोधी भी हो तो उंगले नहीं उठा सकता हमारी निष्ठा पर एमानदारी पर और हमारे काम करने के तरीके पर लेकिन जो पब्लिक एशूस हैं वो तो हम उठानी हैं लोग तंत्र में लोग शाही में अगर जन प्रतिती हैं तो जनता की बात तो सुननी पड़ेगी और मुझे रखता है कि आने वाले समय में नौजमानों के अंदर जो भावना हैं और यह किसी जाती या प्रांत या भाशा या समुदाय की बात नहीं है यह नौजमान हमारे देश की सबसे बड़ी पूंजी हैं अगर इनकी भावलाओं का संबाद नहीं करेंगे इनके संग्रक्षन के लिए हम संगर्ष नहीं करेंगे इनको उपने हाल पर छोड़ देंगे तो मायूसी और जो हाल आज हैं ग्रामीन शेत्र में और शेहरों में नौजमानों से मेला हूं मुझे दखता है कि हम लोग अपना दैट्व नहीं निबा रहे हैं क्योंकि सक्ता पार्टी विपक्ष आना जाना चलता रहेगा हर पांक साल में चुनाव आते हैं मैं आपको यह कहना चाह रहा हूं कि ना जुमानों के लिए संगर्ष करने में ना आगे कभी परसर छोड़ूंगा बाकी चुनाव हार जीत सत्ता पक्ष यह राजनीत में आती जाती रहती है